बड़ी खबरों को लेकर सबसे पहले जौनपुर की बात करेंगे, जहां पर रामपुर और सुरेरी थाने को उड़ाने की धमकी दे दी गई है। D-33 gang ने पोस्टर चस्पा करके थाने को उड़ाने की धमकी दी है। सुरेरी थाने के मेन गेट पर गैंग ने यह पोस्टर चस्पा किया है और ये धमकी भरा पोस्टर है। 2 साल से टूटी पड़ी रामपुर कठवतिया सड़क को बनाने की मांग की गई है। D-33 gang ने कहा, अगर नहीं बनी सड़क तो उड़ा देंगे थाना। D-33 gang ने कहा, चाहे इसे धमकी समझें या विनती, लेकिन सड़क नहीं बनी तो थाना उड़ा देंगे। अजीत हमारे साथ जुड़ रहे हैं, जी मीडिया संवाददाता। अजीत, क्या है ये D-33 gang का कारनामा जो पोस्टर के जरिए सामने आ रहा है और ये गैंग के बारे में क्या जानकारी?
जी, आपको बिल्कुल बता दूं कि ये सुरेरी थाने पर एक बोर्ड, साइन बोर्ड पे एक D-33 gang द्वारा एक चस्पा किया गया है। उसमें साफ तौर पर लिखा है कि कठौतिया मार्ग और खराब सड़कों को लेकर आम जनता परेशान हो रही है। अगर अक्टूबर लास्ट तक नहीं बनती है तो सुरेरी और रामपुर थाने को उड़ा दिए गए। जब से ये चस्पा किया गया है पुलिस भी हैरान है और सारे लोग इस मामले को कि ये किसने चस्पा है, D-33 gang है कौन, इसकी पुलिस पता करने में लगी है। हालांकि अभी पुलिस की इस मामले में कोई बातचीत अभी तक नहीं हो पाई है।
अजीत, D-33 gang क्या इससे पहले भी सक्रिय था या आज पहली बार ये पोस्टर के जरिए अपनी मौजूदगी दर्ज कराई है?
जी, आपको बता दूं कि ये पहली बार ऐसा हुआ है कि D-33 gang का नाम आया है, इससे पहले कभी नहीं आया था, लेकिन ये पहली बार ये चस्पा के जरिए ये पता चल पाया है कि ये D-33 gang भी यहाँ पर है। जी
बिल्कुल, तो अब पुलिस क्या कुछ कह रही है इस पूरे मामले को लेकर और जो सड़क बनाने की बात कही गई है पुलिस उस पर क्या करेगी?
जी, आपको बता दूं कि आज जो है पुलिस की क्राइम मीटिंग चल रही है। इसमें पुलिस के द्वारा फोन पर बात करने की कोशिश की गई, लेकिन अभी तक अधिकारियों की किसी की फोन पर बात नहीं हो पाई है, क्योंकि उनकी क्राइम मीटिंग चल रही है। इस कारण जो है पुलिस से अभी तक बात नहीं हो पाई है।
ये जो पोस्टर लगे हैं अजीत, इसके बारे में बताइए, कहाँ ये पोस्टर लगाए गए हैं? ये बोर्ड लगा हुआ है, ये बोर्ड कहाँ पर है? क्या थाने के बाहर मौजूद था ये बोर्ड?
जी, आपको बता दूं कि ये थाने के ठीक सामने ही है, गेट पे ही है। जैसे ही लोग एंट्री गेट के अंदर करते हैं उसी जगह पर इसके दीवारों से लेकर उनके साइन बोर्डों पे सभी पे चस्पा किया गया है D-33 gang द्वारा। उसमें स्पष्ट तौर पर लिखा गया है कि कठौतिया मार्ग पर सड़क काफी दिनों से, 2 सालों से खराब है, आम जनता इसमें परेशान होती है, चाहे वो एम्बुलेंस हो चाहे कोई भी गाड़ी हो, सभी लोग उससे परेशान हुए।
बिल्कुल, वो परेशानी तो ठीक है, लेकिन थाने के परिसर में घुसकर इस तरह से थाने के बोर्ड के अंदर ये पोस्टर लगा देना और पुलिस को कुछ पता भी नहीं है, ये अपने आप में एक बड़ी लापरवाही भी पुलिस की कही जा सकती है और बड़ा सवाल भी है कि D-33 gang आखिर कौन चला रहा है।
अगर
बहुत शुक्रिया आपका जानकारी के लिए अजीत।